आखिर कैसे सहीर शेक ने राजी किया था सुप्रिया पिलगावकर को कुछरंग प्यार के ऐसे भी सीजन 3 का हिस्सा बनने के लिए शहीर ने शेर किया ये पूरा किस्सा कुछरंग प्यार के ऐसे भी सीजन 3 चल दी टेलिविजन पर आने वाला है शो में शहीर शेक, एरिका फिनेंडिस और सुप्रिया पिलगावकर अपने ओरिजिनल रोल्स में नजर आएंगे सभी एक्टर्स सो के तीसरे सीजन को लेकर काफी एक्साइटेड है वही शहीर ने ये शेयर किया कि कैसे उन्होंने सुप्रिया पिलगावकर को राजी किया इस तीसरे सीजन का फिस्सा बनने के लिए शहीर ने बताया कि जब मैंने शो के तीसरे सीजन के बारे में सुना तो मैं बहुत एक्साइटेड हुआ जैसे ही मुझे पता चला मैंने सुप्रिया मा को कॉल किया और कहा कि आपको ये शो करना ही है आप मना नहीं कर सकती कोई बहाना नहीं क्योंकि ऐसे कुछ चांसेस थे कि वो ये शो नहीं करे क्योंकि उन्होंने कुछ और ही साइन किया हुआ था मैंने वास्तों में वो हग जताया जो सिर्फ देव का ईश्वरी पर है सुप्रिया ने इसे ये कहते हुए पूरा किया कि नहीं नहीं पहला हग तुम्हारा ही है देव का बाद में है सहीर शेक के कॉल के बारे में बात करते हुए सुप्रिया पिल्गावकर ने कहा कि शहीर ने कॉल किया कि मा ये करना है और ये पहली बार था जब उसने इतना शौर होते हुए कहा वो मेरा किसी दूसरे प्रजेक्ट के सेट पर पहला दिन था उसने कहा मुझे नहीं पता आप क्या कर रही हो लेकिन आपको ये शो करना ही पड़ेगा जिसके बाद मैंने शहीर से पूछा की क्या एरिका भी ये शो कर रही है इसके बाद मैंने एरिका को फोन किया की क्या उसने शो के लिए हां कह दिया है जिसके बाद इस शो को मना करने के लिए मेरे पास कोई कारण नहीं था तो कितने एक्साइटेड हैं आप एक बार फिर से शहीर शेक और सुप्रिया पिलगावकर को देव और इशोरी के किरदार में देखने के लिए हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और टेलिविजन की सारी लेटिस्ट खबरों के लिए चैनल सब्सक्राइब करना न भूले